नमस्कार मैं डॉक्टर आशुतोष च्छा, कंसल्टेंट और्थोपेडिक्स मनिपाल हॉस्पिटल से, आज मैं आप सब के सामने कंधे में होने वाली एक और कॉमन प्रॉब्लिम जिसे रोटेटर कफ टेंडिनाइटिस या टेयर कहते हैं, इसके बारे में कुछ चर्चा करू रोटेटर कफ एक ग्रूप आफ मसल्स होती है, मासपेशियां होती है, जो हमारे कंधे के ऊपर अटैच होती है, और जिनसे हमारे कंधे की में मूवमेंट्स होती है, अक्सर ये देखा गया है कि कुछ मरीजों को रोटेटर कफ में प्रॉब्लिम आती है, इसको हम मूलतर द दो ग्रूप में डिवाइड कर सकते हैं, एक वो जिसमें कि मासपेशियों के अंदर अंदरूनी घिसावड आती हैं, जिसे हम टेन टेनियünde कहते हैं,од दूसरा ग्रूप वो हता है जिसमें ये मास-पेशी या तो आधी या पूरी टूट जाती है जिसे हम partial या complete rotator cuff tear कहते है ये विमारी किन लोगों में प्राय पाई जाती है ये भी हम दो अलग-अलग age category में divide कर सकते है young patients में जो काफी active है, athletic है, sports खेलते हैं जैसे कि badminton, volleyball या swimming करते हैं उनमें अक्सर injury की वज़े से rotator cuff के partial या complete tear देखे जाते है old age patients में जिनमें diabetes की शिकायत रहती है उनमें धीरे-धीरे degeneration की वज़े से rotator cuff की tendinitis होती है आगे चलके ये tendinitis भी tear में convert हो सकती है मरीज को rotator cuff की problem से क्या दिक्कते आती है normally मरीजों को अपने कंदे की एक खास angle की moment में pain महसूस होता है मरीज ये कह सकता है कि जब हम कंदे को ऊपर उठाते हैं तो शुरुआत में हमें कोई दिक्कत नहीं होती है लेकिन 90 degree के ऊपर जब कंदे को ले जाते हैं जैसा कि normally हम किसी ऊचे जगह से कोई सामान उतारने की कोशिश कर रहे हैं या suppose कि किसी कपड़े को हम किसी वायर पे फैलाने की कोशिश कर रहे हैं तो उस समय मरीज को अपने कंदे में एक sharp pain महसूस होता है ये धीरे धीरे चलके बढ़ता जाता है और जब इसमें tear हो जाता है तो मरीज ये शिकायत करता है कि अब वो अपने कंदे को पूरी तरह उठा नहीं सकता या उस हाथ से कोई चीज को दूर सक फेक नहीं सकता कैसे पता लगाएं कि हमें rotator cuff की tendinitis या tear की शिकायत है इसके लिए MRI या ultrasound की जाँच होती है डॉक्टर आपको क्लिनिक में examine करके भी ये detect कर सकते है कि आपके rotator cuff की strength कम है जिसकी वज़े से आपको tendinitis या tear हो सकता है इलाज कैसे संभव है? जी हाँ ये पूरी तरह इलाज किया जा सकता है इसका शुरुवाती स्टेज में जब tendinitis की शिकायत होती है तो मरीजों को हम कुछ खास किसम की exercises बताते है और साथ में tendon के repair करने के लिए कुछ नई दवाईयां आई हैं वो दी जाती है अगर दर्द बहुत जादा होता है तो उसमें हमें intra-articular steroid के injections भी recommend किये जाते हैं जब ये पूरी तरह से टूप चुका है यानि कि ये complete tear का case है तो उस case में हम दूरबीन से इसके repair की surgery recommend करते हैं ये surgery आज की date में काफी काम्याब है और 3-6 माइने के rehabilitation के बाद मरीज दोबारा अपनी normal routine activities को कर सकता है rotator cuff tendonitis और tear की समस्या दिन बदिन बढ़ती जा रही है और हमारी hospital की team पूरी तरह equipped है MRI ultrasound से इसको detect करने में तो आएं मनिपाल hospital गाजियबाद और अपने कंदे से related rotator cuff pathology के बारे में और ज्यादा जानकारी पाएं और इसके इलाज से संबने सारी समस्याओं का समधान करें धन्यवाद